मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 14 सितंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है भाद्रपद का, तिथि शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा की तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है पूर्वा भाद्रपद, योग है शूल और करण है बव। और अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो आज पूर्णिमा की तिथि है और आज ही श्राद्ध पक्ष आज से आरंभ हो रहा है। भाद्रपद की जो पूर्णिमा है, आज पहला श्राद्ध का जो विधि विधान है वो किया जाएगा। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए भाई बहन व बंधु बांधव के साथ आज वाद विवाद, तनाव, लड़ाई झगड़े की स्थिति दिखाई देती है, जिसको आपको अपनी समझ बूझ से, अपनी दिमाग से, बुद्धि चातुर्य से बचाने का प्रयास करना चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। घर के आसपास किसी भी शिवलिंग में, शिव मंदिर में जाएं, शिवलिंग पर कच्चा दूध और जल समर्पित करें और वहां बैठ करके इस मंत्र का जाप करें तो आपको फायदा अवश्य ही मिलेगा। किसी भी प्रकार के वाद विवाद में, लड़ाई झगड़े में आप न उलझें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए धन से संबंधित मामले महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। आज आपको बहुत बड़ा धोखा, विश्वासघात भी प्राप्त हो सकता है। ओम हिरण्यगर्भ अव्यक्त रूपिणो नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। आत्मविश्वास में कमी ना होने दें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए भाग्यवश कुछ ऐसा होगा जिसका आपको बहुत अच्छा फायदा मिल सकता है। देवी दुर्गा के सामने बैठ करके दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। प्रॉपर्टी या शेयर में अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट अभी करना चाहते हैं तो उससे आपको बचना चाहिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए नए कार्यक्षेत्र या नौकरी हेतु आपके जो प्रयास चल रहे हैं उसमें आपको बहुत अच्छी लाभ की स्थिति सामने आ सकती है। गणपति देवता की पूजा आराधना अगर आप विधि विधान से आज करते हैं तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें। बिजनेस में कोई पार्टनरशिप अभी आप न करें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए शिक्षा प्रतियोगिता के क्षेत्र में आशातीत सफलता मिलने की स्थिति दिखाई देती है। ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य श्रींग इस मंत्र का तीन माला जाप आपको चंद, लाल चंदन की माला से करना बहुत अच्छा लाभ दे सकता है। लाल चंदन की माला ना हो तो सिर्फ रुद्राक्ष की माला पर भी जाप करके फायदा ले सकते हैं। शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने से अभी आप बचिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए बेरोजगार व्यक्तियों को रोजगार मिलने की संभावना बनती है। आपको अपने प्रयास और थोड़े से तेज करने पड़ेंगे। मां लक्ष्मी को सफेद पुष्प और खोए का मिष्ठान समर्पित करके श्री सूक्त का पाठ करें। मांसाहार के सेवन और प्रयोग से आप बचें। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापारिक सहयोगी लोगों से तनाव के कारण क्लेश बहुत ज़्यादा रहेगा। मन जो है बहुत अशांत रहेगा। तनाव के कारण आपको कहीं ना कहीं से आ, मन में जो है क्रोध की स्थिति, उत्तेजना की स्थिति बनी रहेगी, जिसको आपको अपनी समझदारी से रोकना होगा। माँ अन्नपूर्णा की पूजा आराधना करें, अन्नपूर्णा स्त्रोत का पाठ करें। मांसाहार और मद्यपान के सेवन तथा प्रयोग से आपको दूर रहना चाहिए। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार विस्तार की स्थिति आपके लिए बनती है। ससुराल पक्ष से कोई बड़ा लाभ मिले ऐसी स्थिति भी आपके लिए दिख रही है। कनकधारा स्त्रोत का पाठ करें। धन का व्यय करने से आप बचें। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आपके सामाजिक प्रभाव तथा वर्चस्व में वृद्धि दिखाई देती है। सामाजिक मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। धनदा स्त्रोत का पाठ करना आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहेगा। इन्वेस्टमेंट से आपको भी आज दूर रहना चाहिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए वाणी पर नियंत्रण रखना आपके लिए बहुत ही आवश्यक रहेगा। आपको आज की दिनचर्या में गणेश जी की पूजा आराधना में खासतौर पर ओम गंगणपतये नमः मंत्र का 108 बार जाप अवश्य करना चाहिए। अपने भाग्य को मजबूत करने के लिए, गुड लक के लिए एक हरे रंग का रुमाल आप अपने साथ जरूर रखिए। वाणी पर नियंत्रण आप किसी भी स्थिति में मत खोइए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए यात्रा देशाटन की स्थिति सुखद व लाभप्रद रहेगी। गाय को सरसों का तेल लगा करके रोटी पर दो टुकड़ा गुड़ के साथ आप अपने हाथों से खिलाएं और ओम क्लिंग कृष्णाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। बड़े बुजुर्गों का दिल आपको नहीं दुखाना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए पारिवारिक जीवन सुखमय होगा। आर्थिक लाभ बहुत बड़ा मिल सकता है। वट वृक्ष के पत्ते पर कुमकुम से स्वास्तिक बना करके साबुत चावल यानी अक्षत आपको रखना है और एक साबुत जो है सुपारी रख करके माँ लक्ष्मी के चरणों में लक्ष्मी मंदिर में आपको समर्पित करना चाहिए। घर के आसपास कोई लक्ष्मी मंदिर ना हो तो घर के लक्ष्मी जी के सामने भी, घर में पूजा स्थान में जो लक्ष्मी जी हैं उनके समक्ष भी ये टोटका आप कर सकते हैं। घर आए हुए अतिथि को, आगंतुक को, किसी भी व्यक्ति को, मेहमान को आप खाली हाथ विदा न करें। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर घर में कोई बहुत लंबे समय से बीमार है, कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप स्वयं किसी रोग से पीड़ित हैं तो किन मंत्रों का जाप करके आप अपने कष्टों से मुक्ति पा सकते हैं, स्वास्थ्य लाभ पा सकते हैं, जो शारीरिक रोग व्याधि है उससे आपको राहत कैसे मिले, इस बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। भगवान शिव को तंत्र का जनक देवता माना जाता है। महादेव के प्रतीक ओम के बिना हर मंत्र अधूरा है। वही आदि है और वही अंत है। नियमित तौर पर ओम नमः शिवाय का जाप भी हजारों कष्टों से, दुखों से, मुश्किलों से आपको मुक्ति दिला सकता है। साथ ही भगवान शिव के महामृत्युंजय मंत्र को सबसे शक्तिशाली मंत्रों की श्रेणी में रखा जाता है, जिसे हम लोग महामंत्र कहते हैं। तो महामंत्र की श्रेणी में दो ही तीन मंत्र हमारे शास्त्रों में आज तक सम्मिलित हैं। ऐसा माना जाता है कि इस मंत्र के जाप से आसन्न मृत्यु को भी टाला जा सकता है। आसन्न मृत्यु का मतलब कि जब मृत्यु निकट आ जाए, अगर काल भी आपके समक्ष आ जाए तो आप महादेव की, महाकाल की पूजा आराधना से, साधना से, उनकी भक्ति करके आप अगर उनकी कृपा प्राप्त कर लेते हैं, उनको प्रसन्न कर लेते हैं, तो काल को भी आप टाल सकते हैं। महामृत्युंजय मंत्र जो है मनुष्यों को विभिन्न कष्टों से उबारता है। वहीं भगवान शिव के कुछ ऐसे भी मंत्र हैं जिनका जाप करने से बड़ी से बड़ी बीमारी से आपको तत्काल प्रभाव से राहत मिल जाती है। अगर आपके घर में भी कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा बीमार है या आप स्वयं किसी घातक बीमारी से पीड़ित हैं तो आपको भगवान शिव के तीन मंत्रों का जाप अवश्य करना चाहिए। और ये तीन मंत्र कुछ अलग-अलग नहीं हैं, ये महामृत्युंजय मंत्र के ही पहले दो मंत्र तो महामृत्युंजय का ही स्वरूप है। महामृत्युंजय का एक बीज मंत्र है, उसका आप प्रयोग करके लाभ ले सकते हैं, और एक तो महामृत्युंजय मंत्र है, उसको भी बीज मंत्र से संपुटित किया गया है। तो इन मंत्रों का जाप करके आप लाभ अवश्य ले सकते हैं। साथ ही साथ अगर बहुत गंभीर रोग की स्थिति है तो ऐसी स्थिति में कुशा के जल से भगवान शिव का अभिषेक किया जाना बहुत अच्छा फायदा रोगी व्यक्ति को देता है। तो कौन-कौन से ये मंत्र हैं, आइए समझ लेते हैं। ओम होम जूम स, ओम भू ओम भुव ओम स्व, ओम त्रयंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। ओम स्व भुव भू ओम ओम सह जूम होम। ये बीज मंत्र है। जिस तरीके से बीज मंत्र शुरू में लगाए जाते हैं और जब मंत्र एंड होता है तो उसका नियम है कि वो फिर उसी तरीके से रिवर्स क्रम में आगे बढ़ता है। तो ये पहला मंत्र हो गया। दूसरा मंत्र है ओम मृत्युंजय महादेवम त्राहिमाम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधन। ये दूसरा मंत्र हो गया। और तीसरा मंत्र सामान्य रूप से महामृत्युंजय जो आम प्रचलन में है, जिसको हर व्यक्ति सुनता है, जिसके अलग-अलग जो है ऑडियो वगैरह चलते हैं, या अगर बहुत रोग की स्थिति, कष्ट की स्थिति हो तो जो सामान्य रूप से जाप वगैरह कराया जाता है, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्, इन तीन अलग-अलग मंत्रों का आप प्रयोग कर सकते हैं। और उसमें ये जो ओम ओम जूम सह जो इसका बीज मंत्र है, सिर्फ अगर इतना सा भी जाप करें तो भी बहुत अच्छा फायदा मिलता है। मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं कि महामृत्युंजय मंत्र में ये ओम होम जूम सह क्या है, तो ये भगवान महामृत्युंजय का जो मंत्र है उसका ये बीज मंत्र है, बीज शक्ति है। तो ये महामृत्युंजय मंत्र का शॉर्ट फॉर्म आप समझ लीजिए। तो आप सिर्फ इतना सा जाप करके भी महामृत्युंजय मंत्र के पूरे जाप का लाभ ले सकते हैं। तो इनमें से जो भी आपके लिए संभव हो जाए, अगर आप सब के सब कर सकते हो, साथ ही साथ ओम नमः शिवाय आदि का भी जाप कर सकते हो, तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। कहने का तात्पर्य ये है कि किसी भी माध्यम से महामृत्युंजय भगवान महाकाल की पूजा आराधना करने से आप अपने रोग कष्ट व्याधि से मुक्ति पा सकते हैं। तो आप ओम नमः शिवाय करें, आप महामृत्युंजय सादा करें, महामृत्युंजय का संपुटित रूप करें, महामृत्युंजय का बीज मंत्र करें, या जो आपको दूसरा मैंने मंत्र बताया उसका आप जाप करें तो आपको फ़ायदा मिलता है। यही जो संपुटित मंत्र है इसे मृत संजीवनी भी कहा जाता है कि मृत व्यक्ति के लिए ये संजीवनी के समान है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आवश्यक शास्त्रीय जानकारियां, ये ज्ञान जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होता है, ये निश्चित ही आप लोगों को पसंद आता होगा और आप लोग इसको प्रयोग में लेकर के, इसका लाभ लेकर के अपने जीवन के दुख कष्टों से मुक्ति अवश्य पाएंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल vaibhava1। जय महाकाल।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।